Hello friends, welcome to another video. Friends, आज की वीडियो में हम Taiwanese BL because of you के पार्ट फोर यानी लास्ट पार्ट का स्टोरी एक्सप्लेनेशन करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आप कुछ भी मिस ना करें। और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। लिनशन कहता है, मेरे घर के पास एक बहुत ही अच्छा फूड ट्रक है और मुझे वहाँ का खाना बहुत पसंद है, तो क्या तुम कल मेरे साथ वहाँ चलोगे? थोड़ी देर सोचने के बाद जुनचैंग मान जाता है। जुनचैंग लिनशन के साथ वहाँ पे खाने आ जाता है। जुनचैंग अपना रुमाल बिछाकर चेयर पर बैठता है। लिनशन खाना ऑर्डर करने वाला होता है, पर तभी जुनचैंग मेन्यू की सारी चीज़ें ऑर्डर कर देता है। लिनशन पूछता है, क्या तुम अकेले इतना सब कुछ खा लोगे? जुनचैंग कहता है कि तुम बहुत पतले हो तो तुम खा लो। लिनशन कहता है, तुम काफ़ी कंट्रोलिंग हो। लिनशन कहता है, तुम अपने किसी भाई को क्यों नहीं बुला लेते यहाँ पे? जुनचैंग जुनदाओ को बुला लेता है। जुनदाओ शियांगशी के साथ वहाँ पे आ जाता है। लिनशन कहता है, जुनचैंग ने बहुत ज़्यादा खाना ऑर्डर कर लिया था और मैं नहीं चाहता था कि खाना वेस्ट हो, इसीलिए मैंने तुम लोग को बुलवा लिया। जुनदाओ पूछता है, क्या जुनचैंग सच में ये सब खा सकता है? लिनशन कहता है, जुनचैंग ने मुझसे प्रॉमिस किया है कि आज मैं जो भी कहूँगा वो ज़रूर खाएगा। लिनशन जुनचैंग को खाने को देता है। जुनचैंग नहीं खा रहा होता है, पर लिनशन के कहने पर वो खा लेता है। लिनशन जुनचैंग को उसके साथ ड्रिंक करने को कहता है, तो जुनदाओ उसे रोककर कहता है कि हमारी फैमिली में कोई भी ड्रिंक नहीं करता है। लिनशन जुनचैंग को कहता है, तुमने तो कहा था कि तुम मेरी बात मानोगे, तो क्या तुम मेरे साथ एक ड्रिंक भी नहीं करोगे? जुनचैंग ड्रिंक कर लेता है। तो लिनशन जुनदाओ को कहता है कि अब तो तुम्हारे भाई ने भी मेरे साथ ड्रिंक कर लिया है, तो अब तुम भी कर लो। लिनशन के ज़िद करने पर जुनदाओ भी ड्रिंक कर लेता है। ड्रिंक करते ही जुनदाओ बेहोश हो जाता है और तुरंत जुनचैंग भी बेहोश हो जाता है। लिनशन कहता है, ये दोनों तो एक ही क्लास में सो गए हैं। शियांगशी कहता है, इनके जीन्स में ही ये है, तीनों भाइयों में से कोई भी ड्रिंक नहीं कर पाता है। लिनशन कहता है, अगर ऐसा था तो इन्होंने बताया क्यों नहीं? शियांगशी कहता है, ये तीनों भाई उनके साथ ही ड्रिंक करते हैं जिस पर ये भरोसा करते हैं। शियांगशी कहता है, तुम जुनचैंग को संभालो, मैं जुनदाओ को संभालता हूँ। शियांगशी जुनदाओ को लेकर चला जाता है। लिनशन जुनचैंग को लेकर जाने लगता है। जुनचैंग ड्रंक होकर कहता है, तुम्हारा भाई मैं नहीं बनना चाहता हूँ। लिनशन जुनचैंग के पॉकेट में से की निकालने लगता है। तो जुनचैंग कहता है, क्या तुम मुझे सिड्यूस करने की कोशिश कर रहे हो? जुनचैंग लिनशन को किस करता है। लिनशन उसे धक्का देकर कहता है, तुम ये क्या कर रहे हो? ये मेरा फर्स्ट किस था। लिनशन जुनचैंग को उसके रूम में ले जाकर उसके शूज़ खोलने लगता है। लिनशन कहता है, जब से मैं तुमसे मिला हूँ मेरे साथ कुछ भी अच्छा नहीं हुआ है। मैं अपनी माँ को भी आखिरी बार नहीं देख पाया। जुनचैंग कहता है, मैं भी अपनी माँ को आखिरी बार नहीं देख पाया था।
जुनचैंग कहता है, मेरे कारण तुम्हें जो भी प्रॉब्लम हुई है उसे मैं कंपनसेट ज़रूर करूँगा। लिनशन कहता है, क्या तुम मेरी माँ बनने वाले हो? जुनचैंग कहता है, मैं तुम्हारा पूरा ध्यान रखूँगा। ये कहकर जुनचैंग बेहोश हो जाता है। लिनशन कहता है, मुझे तो लग रहा है मैं तुम्हारा ध्यान रख रहा हूँ। जुनचैंग लिनशन को पकड़कर सोने लगता है। अगली सुबह जुनचैंग खुद को लिनशन के बगल में सोया देख चौंक कर उठ जाता है और पूछता है, तुम मेरे बेड में क्या कर रहे हो? लिनशन पूछता है, क्या तुम कल रात भूल गए? कल रात तुम ड्रंक होकर मुझे खींचकर अपने बेड पे लेके आए थे। मैंने हटाने की कोशिश की पर मैं तुमसे जीत नहीं पाया। जुनचैंग कहता है, ऐसा नहीं हो सकता। जुनचैंग पूछता है, तुमने कपड़े क्यों नहीं पहने हैं? लिनशन कहता है, ये तो मैं भी जानना चाहता हूँ कि आधी रात में जब गर्मी तुम्हें लगी तो तुमने मेरे कपड़े क्यों खोल दिए? जुनचैंग कहता है, तुम झूठ मत बोलो। जुनचैंग शावर लेने चला जाता है। लिनशन कहता है, अगली बार से तुम ड्रिंक बिल्कुल मत करना क्योंकि ड्रंक होने के बाद तुम्हारी हालत बहुत ख़राब हो जाती है। जुनचैंग अंदर से पूछता है, तुमने मुझे क्या पिलाया था जो मेरे सर में इतना दर्द हो रहा है? लिनशन कहता है, तुमने बियर पिया था तो तुम्हें सर दर्द तो होगा ही। जुनचैंग पूछता है, कहीं हमारे बीच कुछ हुआ तो नहीं है? लिनशन कहता है, मैं तुम्हें हरा नहीं सकता हूँ तो विक्टिम तो मैं ही होऊंगा ना। जुनचैंग यूरोंग से आकर कहता है कि मैं जो तुमसे पूछने वाला हूँ वो तुम किसी को मत बताना क्योंकि ये सीक्रेट है। यूरोंग पूछता है कि वो सीक्रेट क्या है? जुनचैंग पूछता है कि ये कैसे पता चलेगा कि दो लड़कों के बीच क्या हुआ है? यूरोंग कहता है, ये तो उन्हें ही पता होगा ना। जुनचैंग कहता है कि मेरा एक फ्रेंड ड्रंक था और उसे कुछ भी याद नहीं है। यूरोंग पूछता है, कहीं वो फ्रेंड आप ही तो नहीं हो? जुनचैंग को गुस्सा देखकर यूरोंग कहता है कि मैं तो बस पूछ रहा था। जुनचैंग कहता है, तुम मुझे पता लगाने का पक्का तरीका बताओ। यूरोंग कहता है, आप जाकर शियांगशी से पूछिए क्योंकि वो बॉयज़ और गर्ल्स दोनों को ही लाइक करता है। ये सुनकर जुनचैंग कहता है, वो मेरे भाई के साथ बचपन से रह रहा है और अब वो दोनों को लाइक करता है। जुनचैंग पूछता है, शियांगशी कहाँ पे है? यूरोंग उसे बता देता है। जुनचैंग शियांगशी से मिलने आता है और उससे पूछता है कि तुम जुनदाओ के साथ बचपन से रह रहे हो, कहीं तुमने उसके साथ कुछ किया तो नहीं है? शियांगशी कहता है, मैं बाइसेक्सुअल ज़रूर हूँ पर मैं किसी के साथ भी कुछ नहीं कर देता हूँ। ये सुनकर जुनचैंग कहता है, तुम ये तो नहीं कहना चाहते कि जुनदाओ तुम्हारे टाइप का ही नहीं है? शियांगशी पूछता है कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, मैं उसे कुछ करूँ या ना करूँ? जुनचैंग कहता है कि मुझे कैसे पता चलेगा कि तुमने उसके ड्रंक होने का फ़ायदा उठाया है या नहीं? शियांगशी कहता है, ये छुपाया थोड़ी ना जा सकता है, भले ही वो लड़का हो या लड़की, उसे ये बात तो पता चली जाएगी। इसीलिए मैं श्योर हूँ कि मैंने आपके भाई के साथ कुछ भी नहीं किया है। जुनचैंग अपने फादर मिस्टर यूएन से मिलने आता है। मिस्टर यूएन पूछते हैं, क्या तुमने अपना काम पूरा कर दिया? जुनचैंग मना कह के कहता है कि लिनशन आपका बेटा नहीं बनना चाहता है। मिस्टर यूएन कहते हैं, ऐसा कैसे हो सकता है, तुम तो हर बार अपना काम पूरा करते हो। जुनचैंग कहता है, मैंने उससे कहा था कि मैं यूएन फैमिली की इनहेरिटेंस में से भी तुम्हें हिस्सा दिलाऊंगा, फिर भी उसने मना कर दिया। मिस्टर यूएन कहते हैं, वो बिल्कुल अपनी माँ की तरह ज़िद्दी है। जुन चैंग कहता है, मैंने पहले कभी ऐसे इंसान को नहीं देखा है। मिस्टर यूएन कहते हैं, मैं चूइंग से पूरी तरह हार गया हूँ। जुन चैंग कहता है कभी कभी अपनी हार मानना भी बुरी बात नहीं है। मिस्टर यूएन कहते हैं, मेरे लिए अब बहुत देर हो चुकी है क्योंकि चूइंग मर चुकी है, इसीलिए मैं लिंशन का ध्यान रखना चाहता हूँ। जुन चैंग कहता है, आपके बदले लिंशन का ध्यान मैं रखूँगा। ये सुनकर मिस्टर यूएन चौंक जाते हैं। जुन चैंग कहता है, आपको देखकर मुझे ये सीख मिली है कि इंसान को ज़्यादा ज़िद्दी नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से उसका खुद का ही नुकसान होता है। ये कहकर जुन चैंग चला जाता है। जुन चैंग लिंशन के साथ सी साइड आता है। लिंशन अपनी माँ की अस्थियाँ पानी में बहा देता है। जुन चैंग पूछता है, तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? अब तुम अपनी माँ को याद कैसे करोगे? लिंशन कहता है, अब से अगर मुझे उनकी याद आएगी तो मैं किसी भी समुद्र के पास चला जाऊंगा, क्योंकि सारे समुद्र आपस में जुड़े हुए हैं। जुन चैंग कहता है, यूएन फैमिली में सब ज़िद्दी और गर्व वाले हैं, इसीलिए वो कभी अपनी हार नहीं मानते हैं और इसी कारण मेरे फादर के पास अंत में हार के अलावा कुछ भी नहीं बचा। लिंशन कहता है, क्या उन्हें अब पछतावा हो रहा होगा? जुन चैंग कहता है, उन्हें बहुत पछतावा हुआ होगा। लिंशन कहता है, दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे, फिर भी उन दोनों ने एक दूसरे को हर्ट किया। जुन चैंग कहता है, पर मैं खुश हूँ कि वो दोनों साथ नहीं हुए। लिंशन कहता है, क्या तुम ये अपनी माँ के कारण कह रहे हो? जुन चैंग मना करके कहता है, मैं ये तुम्हारे कारण कह रहा हूँ, मैं खुश हूँ कि तुम मेरे भाई नहीं हो। लिंशन पूछता है, क्या तुम अब मेरा भाई नहीं बनना चाहते हो? जुन चैंग मना करता है। लिंशन स्माइल करता है। जुन चैंग लिंशन को अपने घर चलने को पूछता है तो लिंशन पूछता है, मैं वहाँ क्यों जाऊँ? जुन चैंग कहता है, अब से मेरा घर तुम्हारा घर है। लिंशन कहता है, कहीं तुम्हें कोई मिसअंडरस्टैंडिंग तो नहीं हो रही है? उस दिन हमारे बीच कुछ भी नहीं हुआ था। जुन चैंग कहता है, मुझे पता है, पर मुझे इस बात से अब कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मैं अब भी तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहता हूँ। लिंशन पूछता है, तुम कह क्या रहे हो? जुन चैंग कहता है, क्या तुम्हें समझ नहीं आ रहा है मैं तुमसे कन्फेस कर रहा हूँ? लिंशन चौंक कर कहता है, तुम मेरी माँ के सामने ये सब क्या कह रहे हो? जुन चैंग कहता है, मैं तुम्हारी माँ को भी बताना चाहता हूँ कि अब से मैं तुम्हारा ध्यान रखूंगा ताकि उन्हें तुम्हारी चिंता ना हो। जुन चैंग चिल्लाकर लिंशन की माँ से कहता है कि लिंशन का ध्यान अब से मैं रखूंगा। लिंशन कहता है, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है? तुम ऐसी टाइमिंग क्यों चुन रहे हो? जुन चैंग कहता है, मेरी प्रॉब्लम तुम हो, अब हम अलग नहीं हो सकते हैं। ये कहकर जुन चैंग लिंशन को किस करता है। जुंदाओ शियांगशी को बेड के कॉर्नर पे सोता देख पूछता है, तुम इतनी साइड में क्यों सो रहे हो? शियांगशी का हाई टेम्परेचर देखकर जुंदाओ कहता है, तुम्हें तो बुखार है। शियांगशी कहता है, तुम मेरे पास मत आओ वरना तुम्हें भी हो जाएगा। जुंदाओ आइस पैक लाकर शियांगशी के सर पर रखता है और पूछता है, क्या तुम्हें अब अच्छा लग रहा है? शियांगशी मना करता है तो जुंदाओ आइस निकालकर शियांगशी के सर पर रखता है। शियांगशी कहता है, तुम मुझे टॉर्चर क्यों कर रहे हो? तुम कुछ मत करो, यही मेरे लिए ज़्यादा अच्छा होगा। जुंदाओ आइस में अपने हाथ रखकर उसे फिर शियांगशी के सर पर रखता है। शियांगशी पूछता है, तुम ये क्या कर रहे हो? जुंदाओ कहता है, मैं अपने हाथ को आइस पैक की तरह यूज़ कर रहा हूँ ताकि तुम गीले भी ना हो। जुंदाओ ऐसा बहुत वक्त तक करता है। शियांगशी को जब पूरी तरह से होश आता है तब तक उसका फीवर जा चुका होता है।
जुंदाओ को अपने बेड पर लेटा देख शियांगशी उसे थैंक्स कहकर उसे चीक्स पर किस करता है। युवू आकर यूरोंग को कहती है कि अगर तुम मेरी जुनपिंग के मामले में हेल्प नहीं करोगे तो मुझे ही कुछ करना होगा। यूरोंग कहता है, तुम मजाक मत करो। युवू कहती है, जुंदाओ ने मुझसे शियांगशी छीना है तो मैं उसका भाई ज़रूर छीनूंगी। यूरोंग ये सुनकर झूठ बोल देता है कि जुनपिंग एक प्लेयर है जो हर किसी से फ्लर्ट करता रहता है और वो गर्ल्स को लाइक भी नहीं करता है। वो काफ़ी मीन है और वो लोगों की केयर भी नहीं करता है। युवू कहती है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हो सकता है मैं उसे सुधार दूँ। यूरोंग कहता है, वो आपके लिए बिल्कुल सही नहीं है। यूरोंग जुनपिंग से पूछता है, तुम मेरी बहन के बारे में क्या सोचते हो, क्या तुम उन्हें डेट करना चाहते हो? ये सुनकर जुनपिंग गुस्सा होकर कहता है, मैं तुम्हें अपना बेस्ट फ्रेंड मानता हूँ और तुम अपनी बहन से मुझे लिंक करना चाहते हो। यूरोंग कहता है, मैं तो बस पूछ रहा हूँ, तुम गुस्सा मत हो। जुनपिंग कहता है, तुम्हारी बहन मेरे लिए भी बहन ही है, तो तुम ऐसा कैसे सोच सकते हो? क्या तुम्हें लगता है कि तुम जो चाहो वो कर सकते हो? यूरोंग मना करता है। जुनपिंग कहता है, अपने मन की करना इसे कहते हैं। ये कहकर जुनपिंग यूरोंग को किस करता है। यूरोंग कहता है, क्या सच में तुम ये करना चाहते थे? जुनपिंग कहता है, तुम्हें क्या लगता है? बास्केटबॉल खेलने के बाद जुनपिंग और यूरोंग यूरोंग के घर के पूल में मस्ती कर रहे होते हैं। ये देखकर यू कहती है, क्या इसीलिए तुमने मेरी मदद करने से मना किया? यूरोंग पूछता है, अब कहना क्या चाहती हो? यू कहती है, तुम मेरे सामने नाटक मत करो। यू यूरोंग को बॉल से मारकर कहती है, तुम मुझसे मेरे मैन को चुराना चाहते हो? जुनपिंग यूरोंग के सामने आकर कहता है कि भले ही यूरोंग तुम्हारा भाई है पर तुम उसके साथ ऐसा करोगी तो मैं चुप नहीं रहूँगा। यू कहती है, तुम जैसा प्ले बॉय जो हर किसी के साथ फ्लर्ट करता है वो मेरे भाई के पीछे क्यों है? जुनपिंग पूछता है, आपसे ऐसा किसने कह दिया कि मैं प्ले बॉय हूँ? युवू कहती है कि यूरोंग ने ही मुझे ऐसा कहा है। जुनपिंग पूछता है, क्या तुमने सच में ऐसा कहा है? यूरोंग कहता है, मैं बस यूं ही कह रहा था। जुनपिंग गुस्सा होकर अपना सामान पैक करके जाने लगता है। यूरोंग उसे रोकने लगता है और कहता है, मैंने बस यूं ही कहा था। जुनपिंग कहता है, तुमने मुझे प्ले बॉय कहा? यूरोंग कहता है, मुझे पता है तुम प्ले बॉय नहीं हो। जुनपिंग पूछता है, फिर मैं क्या हूँ? यूरोंग कहता है, तुम मेरे लिए सब कुछ हो। यूरोंग जुनपिंग को हक करके कहता है, मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता हूँ, तो तुम मुझे छोड़कर मत जाओ। जुनपिंग रोने लगता है। जुंदाओ शियांगशी को हक करके सो रहा होता है तो शियांगशी कहता है, मैं अभी अभी ठीक हुआ हूँ, फिर से तुम मुझे पकड़कर सो रहे हो। जुंदाओ कहता है, मैं तुम्हें हक किए बिना सो नहीं पाता हूँ। शियांगशी पूछता है, इस तरह से तुम शादी कैसे कर पाओगे? जुंदाओ कहता है, तुम मेरे साथ आ सकते हो। शियांगशी कहता है, एक बेड पर तीन लोग कैसे सोएंगे? जुंदाओ कहता है, फिर क्यों ना सिर्फ हम दोनों ही सोए साथ में। जुंदाओ को गर्मी लग रही होती है तो जुंदाओ शियांगशी का टॉप उतार देता है। शियांगशी कहता है, गर्मी तुम्हें लग रही है तो तुम मेरे कपड़े क्यों खोल रहे हो? जुंदाओ कहता है, मैं जानना चाहता हूँ कि क्या तुम मुझे छोड़कर चले जाओगे या फिर मेरे साथ हमेशा रहोगे।
ये कहकर जुंदाओ शियांशी के क्लोज आने लगता है तो शियांशी जुंदाओ को किस करता है। जुंदाओ भी उसे किस करने लगता है। अगले सीन में लिनशन जुनचैंग के लिए ब्रेकफास्ट बनाकर लाता है। जुनचैंग उसे उसकी सैलरी देकर कहता है, ये तुम्हारी इस महीने की सैलरी है। लिनशन कहता है, तुमने तो कहा था कि तुम मुझे टेन थाउजेंड पर आवर दोगे। जुनचैंग कहता है, मैंने ten thousand Korean won per hour कहा था, जिसे मैंने ताइवानीज डॉलर में कन्वर्ट करके तुम्हें दिया है। लिनशन कहता है, मुझे लगा ही था कि तुम कुछ गड़बड़ करने वाले हो। जुनचैंग कहता है, तुम्हें गड़बड़ लगी फिर भी तुम मेरे साथ रहने चले आए, इसका मतलब तुम कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्ट कर रहे थे। लिनशन कहता है, मैं अभी भी यहाँ से जा सकता हूँ। लिनशन को नाराज़ देखकर जुनचैंग उसे सॉरी कहता है। लिनशन चौंक कर पूछता है, तुम जैसा इंसान माफ़ी कब से मांगने लगा? जुनचैंग कहता है, मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा लाइक करता हूँ तो सॉरी तो मुझे कहना ही होगा ना। लिनशन कहता है, तुम अचानक से ऐसी बातें मत कहा करो, मुझे अजीब लगता है। जुनचैंग कहता है, मेरे फादर और तुम्हारी माँ दोनों ही ज़िद्दी थे, उन लोगों ने प्यार को बैटल की तरह ट्रीट किया जिसके कारण उन्हें उम्र भर पछताना पड़ा, पर मैं अपने फादर की तरह नहीं बनूंगा क्योंकि मैं तुम्हें खुद से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ। लिनशन स्माइल करता है। जुनचैंग लिनशन के क्लोज आने लगता है, पर तभी जुनचैंग को कॉल आ जाता है। जुनदाओ का कॉल देखकर जुनचैंग कहता है, कहीं तुम भी किडनैप तो नहीं हो गए हो? ये बताने के लिए अगर तुम मुझे कॉल कर रहे हो तो पहले ही बता दो। जुनदाओ मना करके कहता है कि मैं बस ये सोच रहा था कि क्यों ना हम तीनों भाई मिलकर साथ में डिनर करें। जुनचैंग मान जाता है। जुनचैंग लिनशन को कहता है, मेरे भाई डिनर के लिए आने वाले हैं तो क्या तुम डिनर बना दोगे? लिनशन मना करके कहता है कि अगर तुम मेरे साथ कुक करोगे तो मैं सोच सकता हूँ। जुनचैंग मान जाता है। दोनों मिलकर डिनर बना लेते हैं। जुनचैंग का बनाया खाना लिनशन टेस्ट करने वाला होता है तो जुनचैंग उसे कहता है कि मैंने पहली बार खाना बनाया है, अगर ये ख़राब होगा तो हम ऑर्डर कर सकते हैं, तुम मुझे साफ साफ बता देना। लिनशन खाना टेस्ट करके उसकी तारीफ़ करता है। दोनों मस्ती मजाक करने लगते हैं। जुनदाओ शियांगशी के साथ मिलकर सैलेड बनाता है। जुनपिंग यूरोंग के साथ केक लेकर आता है। जुनपिंग और यूरोंग मिलकर केक की आइसिंग करने लगते हैं। यूरोंग पूछता है, कहीं सबको पता तो नहीं चल जाएगा कि हम लोगों ने चीटिंग की है? जुनपिंग कहता है, इसे चीटिंग नहीं कहते हैं, हमने तो बस बेकरी वालों को आधा केक हमारे लिए बेक करने को कहा था, बाकी का काम तो हम ही कर रहे हैं ना। दोनों मस्ती मजाक करने लगते हैं। सब डिनर टेबल पर अपना अपना बनाया खाना रखते हैं। श्यांशी कहता है, ये तो बहुत ही रेयर मोमेंट है, लगभग दस सालों में पहली बार तीनों भाई मिलकर साथ खाना खा रहे हैं। लिनशन पूछता है, क्या इन तीनों में आपस में बनती नहीं है? श्यांशी हाँ कह के कहता है, मैं इन्हें बचपन से देख रहा हूँ, तीनों ने साथ मिलकर कभी भी नहीं खाया है। जुनपिंग कहता है, मेरी माँ को ये डर था कि कहीं जुनचैंग मेरा हिस्सा भी ना ले ले, इसीलिए उन्होंने मुझे उससे दूर रखा। जुनदाओ कहता है, जुनचैंग ऐसा बिल्कुल नहीं है, उसे तुम्हारी फिक्र है।
Jun Cheng कहता है, भले ही हमारी माएँ अलग हैं पर हम हैं तो भाई ना, सब मिलकर सेलिब्रेट करते हैं। सब लोग बातें करके खाने लगते हैं और यहीं पे ये पार्ट और सीरीज़ ख़त्म हो जाती है। So friends, that's it for this video. I hope आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना करें। So friends, thanks for watching this video. Bye bye and take care of your health.